गाइस, जब इस साल की शुरुआत हुई थी तो आपने देखा था कि फर्स्ट जनवरी को जो मैंने जी टी सिक्स का वीडियो बनाया था उसमें मैं कितना ज़्यादा खुश था और मैंने आपको बताया था कि दो हज़ार उन्नीस भले ही हम गेमर्स के लिए बहुत अच्छा साल ना गया हो, लेकिन दो हज़ार बीस डेफिनेटली अच्छा जाएगा। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे दिन बीतते जा रहे हैं, मेरी जो एक उमंग थी, एक्साइटमेंट थी, वो कम होती जा रही है। और उसके पीछे का रीजन ये है कि जितनी भी गेम्स इस साल रिलीज होनी थी, जिन्हें पिछले साल से इस साल डिले कर दिया गया था, पोस्टपोन कर दिया गया था, अब उनकी भी डेट आगे शिफ्ट होती जा रही है। हेलो फ्रेंड्स, मैं Rahul Jain, NamokarGaming world channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, अभी आपको पता ही है कि final fantasy seven remake उस गेम को डिले कर दिया वन मंथ के लिए, और उसके बाद हमें Avengers की बैड न्यूज मिली जिसे दस महीने के लिए डिले कर दिया गया, जो अब जाकर सितंबर में रिलीज होगी। और उसी के साथ साथ मुझे लेट नाइट ये न्यूज पता चली cyberpunk twenty सेवेंटी सेवन के बारे में, जिसे आई जी एन ने कंफर्म कर दिया और बताया कि अब वो गेम भी रिलीज नहीं हो रही है अप्रैल में। अब उसकी रिलीज डेट क्या होगी इस बारे में तो मैं आपको बताऊंगा ही, साथ ही ये भी मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि इसके पीछे का रीजन क्या है, किस वजह से सारी कंपनी अपनी गेम्स को डिले करती जा रही है। सबसे ज्यादा डिसअपॉइंटमेंट हमें हुई थी the last of us two के टाइम पर, जिसे फैब में रिलीज किया जाना था और उसे फिर मई में शिफ्ट कर दिया गया, यानी कि पूरे तीन महीने बाद। तो तब तो हमें बुरा लगा ही था, लेकिन हमने ये नहीं सोचा था कि Doom Eternal, Final Fantasy seven, Avengers, Cyberpunk एक एक करके सारी गेम्स को डिले कर दिया जाएगा। और आप देख भी सकते हैं कि जो ये साल की शुरुआत है, जैसे जनवरी में पिछले साल हमें दो हज़ार उन्नीस की अगर मैं बात करूं, जिसे मैं काफी बेकार साल मानता हूं हम गेमर्स के लिए, कोई भी बहुत अच्छा टाइटल रिलीज नहीं हुआ और जो भी PlayStation exclusive title release हुए थे तो उन्हें भी लोगों का बहुत ज्यादा प्यार नहीं मिल पाया, चाहे वो डेज गॉन हो चाहे डेथ स्ट्रैंडिंग हो। लेकिन Resident Evil two remake game release हुई थी जनवरी में, तो मुझे लगा था कि बहुत अच्छी गेम रिलीज हुई है, लेकिन पता नहीं ये गेमिंग कंपनीज आपस में प्लान क्यों नहीं करती इन सब चीजों के बारे में। जैसे आप देखिए कि जनवरी से मार्च तक, मतलब बीस मार्च से पहले पहले कोई भी बड़ा टाइटल रिलीज नहीं हो रहा है। अभी हाल ही में ड्रैगन बॉल जी कैकट रोड, मतलब आज की डेट ही रिलीज हुई है सत्रह जनवरी को, और उसकी लाइव स्ट्रीम हम ऑलरेडी कर चुके हैं रात को बारह बजे हमने कल खेली थी ये गेम। अगर आपने नहीं देखी हो तो आप जाकर देख सकते हैं हमारे इसी चैनल पर। सबसे बड़ी बात ये आती है कि यार किस वजह से इन गेम्स को डिले किया जा रहा है। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि इन तीनों गेम्स के पीछे जो अभी हाल ही में डिले हुई हैं, इसके पीछे आई जी एन ने क्या रीजन दिया है, कि कंपनी ने उन्हें क्या कहा। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं फाइनल फैंटेसी के बारे में। तो मैं आई जी एन की ही पोस्ट मैंने खोली हुई है इस समय और मैं वही आपको पढ़कर बताता हूँ कि उन्होंने क्या बताया है कि डिले करने का रीजन क्या है इसके पीछे। तो उन्होंने बताया है कि यहाँ पर गेम को पॉलिश करना है, मतलब अभी गेम के कुछ बग्स वगैरह रहते हैं, पोस्ट प्रोडक्शन काम कंप्लीट है, लेकिन गेम के अंदर कहीं ना कहीं बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो उनसे छूट गई थी या उन्हें अभी पता चली है, तो उसे फिक्स करने के लिए वो गेम को डिले कर रहे हैं। चलो ठीक है, समझ आता है, एक महीना वो डिले कर रहे हैं, एक महीना ही लगता है मेरे हिसाब से पॉलिश वगैरह करने में, जो माइनर छोटी छोटी कमियां होती हैं उसे ठीक करने में।
तो चलिए final fantasy seven remake के लिए मैं कुछ नहीं कहूंगा इससे ज्यादा। लेकिन उसके बाद बात आती है दोस्तों यहाँ पर Avengers की। तो Avengers में भी सेम उन्होंने क्या लिखा है वो मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। Crystal Dynamic has announced the game has been delayed to September four. Four September तक ये गेम डिले कर दी गई। और यहाँ पे बताया citing a need for more fine tuning and polishing. तो सेम वर्ड को यहाँ पे यूज किया गया है दोस्तों, ये ध्यान देने वाली बात है, पॉलिशिंग। अब इसके साथ साथ अभी मैं इस पर ज्यादा कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, लेकिन अभी मैं आपको cyberpunk का भी पढ़कर बता देता हूं कि उन्होंने क्या बोला है। Cyberpunk twenty seventy seven previous sixteen April release date, जो इसकी पहली रिलीज डेट सोलह अप्रैल थी, has been pushed back to September seventeen twenty twenty. और नीचे अगर आप देखेंगे रीड मोर पर क्लिक करके तो उन्होंने भी लिखा है कि इस गेम को डिले करने का क्या रीजन बताता है। सीडी प्रोजेक्ट जो इसकी डेवलपिंग कंपनी है, C D Projekt Red says it's taking this extra time to polish Cyberpunk twenty seventy seven and make it their crowning achievement for this generation. तो सेम वर्ड को इन्होंने यहां पर यूज किया है, यानी कि तीन गेम्स जो डिले हुई हैं उसमें एक वर्ड जो कॉमन है वो है पॉलिशिंग का। अगर आपको मेरी बात पे यकीन नहीं है तो आप जाकर खुद आई जी एन के इंस्टाग्राम पर देख सकते हैं, और इसके अलावा ट्विटर हैंडल हो चाहे उनकी वेबसाइट हो, तो आप मेरी बात को समझने का यहाँ पे प्रयास कीजिएगा कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। तीनों डेवलपर, तीनों कंपनी अलग अलग हैं। सीडी प्रोजेक्ट है फाइनल फैंटेसी की तो स्क्वायर इनिक्स है, अवेंजर भी चलिए उन्हीं की है। तो यहाँ पर दो अलग अलग कंपनीज हैं, लेकिन जो बातें हैं उनकी वो सिमिलर है। अब इसके पीछे का रीजन क्या है दोस्तों, आपको क्या लगता है कि ये गेम क्या पॉलिशिंग की वजह से डिले की जा रही है? पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, ये दोनों कंपनीज नई नहीं है, ऐसा नहीं है कि इन्होंने अभी एंट्री मारी हो इस गेमिंग इंडस्ट्री में, ये बहुत सालों से काम करती हुई आ रही हैं। और मैं तो ये यहाँ तक कहूंगा कि नॉटी डॉग, सेंटा मोनिका वगैरह का नाम तो आपने अभी सुना है कुछ सालों में, ये गेम तो निंटेंडो के टाइम से काम करती है, जब आप मारियो कॉन्ट्रा वगैरह गेम्स खेलते थे तब से इतनी पुरानी कंपनीज है कुछ तो इनमें से। तो अब आप ये समझिए कि जे जो कंपनी हर साल दो चार पांच गेम्स रिलीज करती हैं, जैसे यूबीसॉफ्ट भी हो गई, मैं उसका भी यहाँ पर नाम लेना चाहूंगा क्योंकि उन्होंने भी watch dog legion को डिले किया था, और जब आप उनकी पोस्ट पढ़ेंगे तो उसमें भी कुछ इसी तरह की लैंग्वेज लिखी हुई थी कि इस गेम को पॉलिश करने के लिए, उसके बग्स फिक्स वगैरह करने के लिए हम उस गेम को डिले कर रहे हैं। तो लेकिन इसके पीछे का मेन रीजन क्या है दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि सबको पता है कि इस साल नेक्स्ट जेन कंसोल रिलीज होने वाले हैं, PlayStation five and Xbox Series X. तो ये कंपनीज इन गेम्स को डिले करके सिर्फ अपना एडवांटेज लेना चाहती हैं। अब आप सोचेंगे कि इन्हें एडवांटेज क्या मिलेगा, क्या फायदा होगा, तो इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा दोस्तों कि जो भी लोग नेक्स्ट जेन कंसोल परचेस करेंगे उस टाइम पर बहुत सारे लोगों के मन में एक चुल होती है, जैसे एप्पल का फोन आता है, एप्पल लवर्स होते हैं, भले ही उनका फोन बिल्कुल सही काम कर रहा हो, लेकिन कुछ लोग तो ऐसे होते ही हैं जिन्हें ये होता है कि फर्स्ट डे पर जो भी एप्पल का नया फोन आईफोन रिलीज होगा मुझे परचेस करना ही करना है। और मतलब इंडिया में भी मैंने इतने ज्यादा क्रेजी फैन देखे हैं इस चीज के कि जो बाहर से इंपोर्टर से फोन को इंपोर्ट कराते हैं, भले ही वो गारंटी में नहीं है, वारंटी में नहीं है, लेकिन फिर भी ये होता है कि यार स्वैग वाली बात है कि हमारे पास सबसे पहले फोन आया। तो ऐसी कंसोल को भी लेकर ये बात आप समझ लीजिए कि भले ही उस पर कोई भी बड़ा टाइटल रिलीज ना हो रहा हो, वैसे तो हमें पता ही है कि सोनी एक बड़ा एक्सक्लूसिव टाइटल रिलीज करेगा ही, चाहे वो जी टी सिक्स हो, गॉड ऑफ वॉर हो, होराइजन जीरो डॉट टू हो या क्विल जोन का कोई नया पार्ट हो, कुछ भी हो व्हाटएवर। लेकिन ये सब जानते हैं, इस बारे में सबको पता है कि जब भी नेक्स्ट जेन कंसोल रिलीज होगा तो बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्हें आप शौकीन मिजाज इंसान भी कह सकते हैं, जिन्हें पैसे की कोई परवाह नहीं है और वो उसे परचेस करेंगे ही करेंगे। तो ये कंपनी उन लोगों से ये एडवांटेज या बेनिफिट लेना चाहती है कि जब वो गेम जब या वो कंसोल रिलीज हो तो हमारी गेम भी उसी के आसपास रिलीज हो, जो सिर्फ प्ले स्टेशन फोर या एक्सबॉक्स वन पर ही ना हो, वो PlayStation five and Xbox Series X के लिए भी रिलीज हो। तो जो सबसे बड़ा मेजर पॉइंट मुझे नजर आता है दोस्तों, क्योंकि बहुत लोगों को याद नहीं होगा, लेकिन दो हज़ार तेरह में भी, अब तो मुझे गेम्स के नाम याद नहीं है, लेकिन कुछ गेम्स ऐसी थी जिन्हें इसी वजह से डिले कर दिया गया था, लेकिन उस टाइम पर भी कंपनी ने ये कहीं ना कहीं एडमिट नहीं की थी बात कि हम इस वजह से डिले कर रहे हैं, क्योंकि कोई भी कंपनी इस तरह से खुलकर अपनी पॉलिसी के बारे में नहीं बताती। अब जैसे नोटी डॉग ही है, नोटी डॉग ने ये थोड़ी कहा है कि हम लास्ट ऑफ अस टू को जो इवेंट होने वाला है फैब में सोनी का इतना बड़ा इक्कीस फरवरी को, उस वजह से डिले कर रहे हैं। लेकिन जो मेन इनके पीछे रीजन होते हैं वो यही होते हैं, लेकिन बताने का सिर्फ तरीका यही होता है कि हम गेम को पॉलिश कर रहे हैं, बग फिक्स कर रहे हैं। और सबसे बड़ा दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि ये गेम इतने सालों से डेवलपमेंट में थी, मतलब cyberpunk, मुझे इतना ज्यादा बुरा लग रहा है इस गेम के लिए। चलिए ठीक है, Avengers के बारे में हमें लास्ट ईयर ही पता चला, और final fantasy seven remake भी इतने सालों से डेवलपमेंट में थी यार, मतलब इन गेम्स को आप डिले करते जा रहे हो और कितना डिले करोगे भाई। cyberpunk twenty सेवेंटी सेवन में अब से नहीं सुनता आ रहा दोस्तों, ये मैं पहले भी कई बार वीडियो में बता चुका हूँ कि प्ले स्टेशन फोर जब कंसोल रिलीज हुआ था उस टाइम पर एक लड़की जिसके हाथों में मतलब वो रोबोट, एक इंसान, बिल्कुल रियल सिनेमेटिक ट्रेलर आप जिसे कह सकते हैं cyberpunk का, तब मैंने देखा था, और ये दो हज़ार तेरह या चौदह की ही बात है। तो आप ये देखिए पांच छह सालों से तो हम इसके बारे में सुनते आ रहे हैं कि गेम डेवलपमेंट में है, और अब जाकर ये गेम को रिलीज कर रहे हैं, फिर इन्होंने डिले कर दिया। तो ये बहुत ही गलत बात है और बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटमेंट वाली बात है कि हम गेमर्स को कहीं ना कहीं बहुत बुरा लगता है कि जिस गेम के लिए हम एक्साइटेड हैं आपने उसके बारे में कंफर्म कर दिया, फिर आप उसे डिले कर रहे हो। यार पहले ही बता दो कि इस गेम को हम तब रिलीज करेंगे तो कम से कम जो हमारी होप है वो नहीं टूटेगी कम से कम।
तो ये चीज़ बहुत बुरी लगती है। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि इस समय आपको क्या फील हो रहा है। और यार बस मैं तो इन लोगों को यही कहूंगा कि यार हमें पागल बनाना बंद करो, हमारी भावनाओं से खेलना बंद करो। ये बहुत गलत चीज़ है कि जो ये लोग हमारी फीलिंग से खेलते हैं कहीं ना कहीं और हमें मजबूर करते हैं उस चीज़ के लिए कि हम इन लोगों के लिए वेट करते रहें, तो बहुत ही गलत बात है। तो इन लोगों को मेरे हिसाब से अपना डिसिप्लिन सुधारना चाहिए, जैसे मूवीज में होता है। तो ऐसी बहुत अच्छी गेम्स थी या छोटे बजट की भी कह सकते हैं हम, जिन्हें जनवरी में, फेब में, मार्च में, अप्रैल में वो लोग रिलीज कर सकते थे, लेकिन उसी गेम को ये डिले कर रहे हैं। अब जाकर सितंबर को मैं आपको क्या लगता है आप कितनी गेम परचेज कर पाएंगे? इसका डीमेरिट ये लोग नहीं समझ पा रहे, लेकिन हम अच्छे से समझ पा रहे हैं, क्योंकि सितंबर, अक्टूबर और नवंबर ये तीन चार महीने ऐसे होते हैं दोस्तों लास्ट के, जब सबसे ज्यादा गेम रिलीज होती हैं। और हम लोगों के सामने सबसे बड़ी टफ सिचुएशन ये होती है कि उस टाइम हम किस गेम को तो छोड़ें और किस गेम को परचेस करें, क्योंकि सारी गेम अच्छी रिलीज हो रही होती है। आपको पता ही है अक्टूबर में, नवंबर में कॉल ऑफ ड्यूटी का पार्ट आएगा, बैटलफील्ड आएगी और भी बड़ी तमाम गेम्स आएंगी जिनके बारे में भी ई थ्री में पूरा अच्छे से रिवील किया जाएगा। तो अब आप सोचें कि ये मतलब जहां पर इनका कंपटीशन नहीं था वहां से इन्होंने रिलीज डेट को सिर्फ इस वजह से शिफ्ट कर दिया आगे कि, और ये बहाना बनाकर कि हम उसमें पॉलिशिंग करेंगे, ये करेंगे। अरे तो भाई इतने सालों से क्या झक मारा रहे थे, इतने सालों से भी तो गेम पे पॉलिशिंग हो ही रही होगी। और ये इतनी बड़ी बड़ी कंपनी है यार, इनका पूरा एक मेजरमेंट होता है, एक डिसिप्लिन होता है, इन्हें पता होता है कि किस गेम को बनाने में कितने साल लगेंगे। ये कोई नौसखिया कंपनी नहीं है कि आप और हमने कोई कंपनी शुरू कर दी और होता है कि यार हमें तो पता ही नहीं कि गेम को कितना साल लगेगा, हमें एक साल या दो साल का टारगेट सोच के चल रहे हैं और गेम में चार साल लग गए बनते हुए। तो भाई इन्हें तो नॉलेज है इस चीज की, एक्सपीरियंस होल्डर हैं ये, और इतने सालों से गेमिंग इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, तो इन्हें तो एक एक चीज का ही अभी अगर किसी गेम पर इन्होंने स्क्रिप्ट भी लिखनी शुरू नहीं की होगी ना, तो ये आपको अभी से उसका रिलीज डेट बता सकते हैं। इतना अच्छा मैनेजमेंट होता है इन सभी लोगों का, चाहे वो कोई भी बड़ी से बड़ी कंपनी हो। हाँ ये होता है कि कभी बाई चांस जैसे ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि डायरेक्टर ने काम छोड़ दिया, रिजाइन कर दिया, वहां पे कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ गई, तो ये तो किसी के हाथ में नहीं। लेकिन यहाँ पर ऐसा कोई भी इशू नहीं है। अगर होता तो ये लोग डेफिनेटली उस बारे में बात करते, लेकिन इन्होंने तीनों ने नहीं, यूबीसॉफ्ट हो, स्क्वायर इनिक्स हो या अब सीडी प्रोजेक्ट रेड भी इसमें शामिल हो गया, तो इन लोगों का सिर्फ एक ही फंडा है कि हम ज्यादा से ज्यादा जब हमारी गेम रिलीज हो, ये समझते हैं कि हमारी गेम्स के लिए लोग कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं, तो ये कहीं ना कहीं उसी फीलिंग्स का क्रेडिट लेना चाहते हैं और ज्यादा से ज्यादा उसी टाइम पर पैसा कमाना चाहते हैं, चाहे वो किसी भी कंसोल पर क्यों ना हो। और बहुत सारे लोगों के मन में डाउट था कि the last of us two को भी अभी और delay किया जाएगा, तो दोस्तों निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट मुझे नहीं लगता कि the last of us two को वो डिले कर सकते हैं, क्योंकि अगर अब उन्होंने the last of us two को डिले किया तो आप मेरी बात ये लिख लीजिए कि जिस उस गेम की जितनी ज़्यादा हाइप थी या है वो अब और ज़्यादा कम हो जाएगी। मैं आपको बता दूं उसका सबसे बड़ा रिजल्ट आप ये देख सकते हैं कि जितने लोग the last of us two का जब इवेंट हुआ था, जब इस गेम की रिलीज डेट के बारे में हमें पता चला था कि अब इक्कीस फरवरी को ये गेम आ रही है, तो जितनी ज़्यादा उस समय एक्साइटमेंट थी या हाइप थी लोगों की, अब उतनी नहीं है। चाहे उसमें दस परसेंट बीस परसेंट गिरावट आई हो, लोग उतना ज़्यादा सर्च नहीं करते अब इस चीज़ के बारे में। अगर ये गेम को अब फिर से डिले कर देंगे तो नॉटी डॉग को डेफिनेटली लॉस रहेगा ही रहेगा, और ये सोनी कंपनी कभी नहीं चाहेगी। और इससे भी बड़ी बात है कि सोनी को प्लेस्टेशन फोर का एक और एक्सक्लूसिव टाइटल रिलीज करना है जिसका नाम है गोस्ट ऑफ सुशिमा। और उन्होंने, आपने देखा होगा जब दिसंबर में ट्रेलर दिखाया था, बताया था समर ट्वेंटी ट्वेंटी। और जहां तक मुझे जितनी नॉलेज है उस हिसाब से मैं तो समर को जो समझता हूँ वो जून जुलाई अगस्त तक ही समझता हूँ, या हार्डली आप लगा लीजिए कि सितंबर को भी इसमें काउंट कर लो। पहली बात तो सितंबर होता ही नहीं है, जून जुलाई में समर खत्म हो जाता है पूरी तरह से, उसके बाद फिर रेनिंग एंड विंटर सीजन चालू हो जाते हैं। तो अब पता नहीं कि अंग्रेज अपना समर डे कब तक मनाते हैं, तो हो सकता है कि उस गेम को तो क्योंकि उन्होंने कुछ रिलीज डेट बताई नहीं है तो वो कितना भी डिले कर सकते हैं। लेकिन लास्ट ऑफ अस टू के बारे में zero point zero point one percent chances है कि वो डिले होगी। बाकी आप लोगों को क्या है इस बारे में कहना, प्लीज मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, आपको मेरी नाराजगी जायज लगी हो, तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भाई बिल्कुल मत भूलना। फिर आपसे मुलाकात होगी एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।